नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी की हमारी तैयारियां चली हैं और इसके अंतर्गत हम भक्ति काल को पढ़ रहे थे। भक्ति काल में हमने जो संत काव्यधारा थी उसके बारे में हमने पढ़ लिया था कि उसके प्रमुख कवि कौन से हैं, क्या उनकी विशेषताएं हैं और जो जो भी महत्वपूर्ण बिंदु थे संत काव्यधारा के बारे में उनके बारे में हमने पीछे वाली वीडियोस में डिस्कस कर लिया था। अगर आपने अभी तक हमारी वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें भी देख सकते हैं। तो आज जो हम करेंगे वो है सूफी काव्यधारा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम सूफी काव्यधारा के बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि सूफी काव्यधारा क्या है। तो देखिए, जो निर्गुण भक्ति थी, जब हम भक्ति काल के बारे में पढ़ रहे थे तो हमने भक्ति काव्य को अलग-अलग विभागों में विभाजित किया था। सबसे पहले उसको दो भागों में बांटा गया है, निर्गुण और सगुण। तो आगे निर्गुण के भी दो रूप हो जाते हैं, जो एक संत काव्यधारा है तो दूसरी सूफी काव्यधारा है। तो आज हम सूफी काव्यधारा के बारे में बात कर रहे हैं और निर्गुण भक्ति की जो दूसरी शाखा है उसे ही क्या कहा जाता है, सूफी काव्यधारा कहा जाता है। ठीक है, इसके जो प्रमुख कवि हैं वो है मलिक मोहम्मद जायसी। जबकि हम संत काव्यधारा के प्रमुख कवि की बात करते हैं तो उसमें कबीर का नाम प्रमुखता से लिया जाता है। इसको जो अन्य नाम दिए गए हैं देखिए वो है प्रेमाश्रय शाखा या Premashryi shakha. तो ये जो Premashryi shakha इसको नाम दिया है ये किसने दिया है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। तो ये कई बार हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए कि Premashryi shakha जो नाम दिया गया निर्गुण भक्ति के जो दूसरी शाखा को या सूफी काव्यधारा को, वो किसने दिया है, वो दिया है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। जबकि इसको जो सूफी काव्यधारा का नाम दिया है ये दिया है डॉक्टर रामकुमार वर्मा द्वारा, है ना। तो रामकुमार वर्मा इसको सूफी काव्यधारा कहते हैं, जबकि शुक्ल इसको Premashryi shakha कहते हैं। क्लियर है। अब देखिए जो श-, वे शब्द जिनसे सूफी शब्द की उत्पत्ति मानी जाती है, देखिए कौन-कौन से ऐसे ऐसे शब्द हैं जिनसे सूफी शब्द की उत्पत्ति मानी जाती है। देखिए सबसे पहले है सफ, जिसका मतलब होता है पंक्ति, मतलब जो लोग एक ही पंक्ति में बैठकर क्या करते थे, ईश्वर वंदना या स्तुति करते थे, वो क्या है, सूफी कहलाए। क्लियर है। दूसरा है सूप, जिसका अर्थ होता है ऊन, है ना, मतलब या ऊन के जो वस्त्र धारण करते थे, है ना, वो क्या कहलाते थे, सूफी कहलाते थे। तीसरा है सोफिया, मतलब ज्ञान, जो विद्या जिनके पास ज्यादा होती थी वो क्या कहलाए, सूफी कहलाए। अंग्रेजी वाले इसको क्या कहते थे, सोफोस। तो किससे बना है, सोफोस से सूफी शब्द बना है, जिसका मतलब क्या होता है, बुद्धिमान व्यक्ति बनता होता है। अगला है सूफा, जिसका मतलब होता है चबूतरा, और सफा मतलब पवित्र इत्यादि। तो देखिए ये जितने भी शब्द हैं, इन शब्द सब शब्दों को क्या कहा जाता है कि इनसे ही इसकी क्या हुई है, उत्पत्ति हुई है। लेकिन जो सर्वमान्य मत है वो जाता है सूप की ओर, जिसका मतलब होता है ऊन। तो सूफी शब्द की उत्पत्ति किससे मानी जाती है? सूप शब्द शब्द से मानी जाती है, जिसका अर्थ होता है ऊन। तो संक्षेप में हम इस तरीके से कह सकते हैं कि ऊन के कंबल लपेटे, भौतिक विलासिता से दूर, ईश्वर अनुमुख, प्रेमलीन, सरस सात्विक जीवन व्यतीत करते करते भूखे प्यासे रहते एक प्रकार के फकीर सूफी कहलाते थे। जो लोग क्या थे, ऊन के वस्त्र पहनते थे, है ना, भौतिक सुख सुविधाओं से वो बहुत दूर थे, उनको उनसे कुछ लेना देना नहीं था। ईश्वर के प्रति वो क्या लीन रहते थे, ईश्वर की ओर उन्मुख होते थे, है ना, मतलब ईश्वर की ओर ही उनका झुकाव था। और प्रेमलीन, सरल, सात्विक, मतलब बहुत ही सहज व्यक्तित्व उनका होता था, ठीक है। और वे सादा जीवन, उच्च विचार वाली बात को अपने जीवन में आत्मसात करते थे और भूखे प्यासे रहते, एक प्रकार से फकीरों सा अपना क्या करते थे, जीवन व्यतीत करते थे। वही लोग क्या कहलाते हैं, सूफी कहलाते हैं। तो ये तो हो गया कि सूफी शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है और क्या हम उसको संक्षेप में कह सकते हैं कि सूफी कौन थे, ठीक है। इसको सूफी काव्यधारा किसने कहा और जो Premashryi shakha है वो किसने कहा है और कौन इसके प्रमुख कवि हैं, इसके बारे में हमने अभी जान लिया। तो थोड़ा सा बैकग्राउंड ये हो गया इसका, इसका जो पृष्ठभूमि जैसे हमने एक तरीके से तैयार कर लिया कि जो निर्गुण भक्ति की दूसरी शाखा प्रेमाश्रयी है उसके बारे में हमने हल्की सी जानकारी, एक भूमिका जैसे हमने बांध ली है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि जो सूफी काव्यधारा है उसके बारे में थोड़ी सी और जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि जो सूफी मत में क्या होता है। देखिए इसमें ईश्वर एक है, एक ही ईश्वर की ये बात करते हैं। क्यों? क्योंकि ये निर्गुण भक्ति के अंतर्गत आता है। जो निर्गुण भक्ति वाले मानते हैं वो क्या मानते हैं कि ईश्वर क्या है, एक ही है, निराकार है, है ना, वो घट घट का वासी है, है ना। तो ये क्या कह रहे हैं, ये भी इसी बात को मानते हैं, लेकिन आगे ये जोड़ देते हैं कि वह क्या है, हक है। तो ये किसके नाम से जानते हैं ईश्वर को? देखिए हक, ठीक है। तो ये कह रहा है कि साधक इश्क के माध्यम से, इश्क मतलब प्रेम, ठीक है, हक तक पहुंचने का प्रयास करता है। देखिए किसके माध्यम से, प्रेम से ईश्वर तक पहुंचने का, मतलब जो रहस्य की बात करते हैं ना, रहस्यवाद की एक विशेषता भी इसको हम देखेंगे, विशेषताओं में भी ये चीज़ आती है सूफी काव्य धाराओं की, काव्य काव्य की जो विशेषता भी है, ठीक है, कि जब जो व्यक्ति है, जो साधक है, वो प्रेम के माध्यम से भगवान तक पहुंचने का प्रयास करता है, मतलब कि अलौकिक प्रेम से, सॉरी लौकिक होगा यहाँ पर, पहले वाला जो शब्द होगा वो लौकिक प्रेम से अलौकिक प्रेम तक, या फिर इसको यूं कहते हैं इश्क मजाजी से इश्क हकीकी तक, है ना, कि व्यक्ति से प्रेम के बाद वो प्रेम किस में तब्दील हो जाता है, वो हकीकी का मतलब है भगवान के प्रति प्रेम। क्लियर है? तो ये क्या है, ये सूफी मत में माना जाता है, ठीक है। हक तक पहुंचने के लिए, मतलब कि ईश्वर तक पहुंचने के लिए साधक को चार अवस्थाएं पार करनी पड़ती हैं। तो देखिए वो चार अवस्थाएं कौन-कौन सी हैं।
जिनमें से सबसे पहले आती है शरीयत, फिर है तरीकत, फिर हकीकत और अंत में आती है मारिफत। तो ये जो चार इनकी क्या हैं अवस्थाएं हैं, इनको हम आगे देखेंगे अच्छे से कि ये क्या क्या हैं। तो इन अवस्थाओं को पार करना पड़ता है, तब हम क्या कर सकते हैं, ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। तो देखिए, सूफी मत में परमात्मा स्त्री और आत्मा पुरुष रूप में स्वीकार्य है। ये बात जो पहले निर्गुण संत कवि, जो संत कवि थे उनसे थोड़ी सी भिन्न है। उसमें क्या होता है कि जो परमात्मा है वो किसके रूप में है, वो पुरुष रूप में है, जबकि जो आत्मा है, है ना, जो जीव है एक तरीके से, वो किसमें है, वो स्त्री के रूप में स्वीकार किया गया है। लेकिन सूफी मत में उसका क्या है, ठीक विपरीत है। यहाँ पर स्त्री के रूप में परमात्मा को और पुरुष के रूप में आत्मा को स्वीकार किया गया है। आगे है कि सूफी मत का जो मेरुदंड माना जाता है वो प्रेम को माना जाता है, क्योंकि इनका आधार ही क्या है, प्रेम है। तो ये तो होगी सूफी मत के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अब हम देख लेते हैं आगे जो हमने बात की थी सूफी सिद्धांत में इश्क हकीकी, मतलब हक तक पहुंचने के लिए या भगवान तक पहुंचने के लिए जो एक इंसान है या साधक है या जीवात्मा है, उसको क्या क्या चीज़ें करनी पड़ती है। देखिए किन चार अवस्थाओं से उसको गुजरना पड़ता है। देखिए साधक की चार अवस्थाएं दी गई हैं, जिसमें शरीयत, जो शरीयत का मतलब होता है धर्म ग्रंथों का विधि निषेध, मतलब कि जो कुरान है उसमें दिए गए नियमों का एक तरीके से क्या करना है, पालन करना है। ये किसमें है, ये है पहली अवस्था साधक की शरीयत। और इसके जो चार जगत नीचे हैं, देखिए आमिल यहाँ दूसरे नंबर पे बीच में लिख रहे होंगे, लिखा हुआ आपने आमिल नासूत, मतलब भौतिक, ठीक है। तो ये पहली चीज़ है। अगला है देखिए तरीकत, हृदय की शुद्धता, कि हमारा हृदय कैसा होना चाहिए, शुद्ध होना चाहिए, है ना। और अगला है कि हकीकत, मतलब भक्ति उपासना से सत्य का बोध, ठीक है। हकीकत का मतलब है कि भक्ति की उपासना, भक्ति उपासना से सत्य के एक तरीके से आभास हो जाना, उसे कहते हैं हकीकत। और आखिरी जो है वो है मारिफत, या यहाँ पर लिखा है मारफत, है ना। तो इसको कहते हैं सिद्धावस्था, या आत्मा से जब परमात्मा का मिलन हो जाता है। तो इन चार अवस्थाओं से गुजर कर ही क्या हो सकता है कि हम इश्क हकीकी तक या ईश्वर तक इंसान पहुंच सकता है। तो ये हैं वो चार अवस्थाएं, क्लियर है। आगे अब हम देख लेते हैं कि भारत में सूफी मत का प्रवेश कैसे हुआ। तो भारत में जो सूफी मत का प्रवेश हुआ वो चार संप्रदायों के रूप में हुआ माना जाता है। जो सबसे पहले था इसमें चिश्ती संप्रदाय। तो देखिए चिश्ती संप्रदाय बारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में हुआ और यहीं से क्या माना जाता है कि इसका आविर्भाव माना जाता है। फिर सुहरावर्दी संप्रदाय भी रहा, कादरी संप्रदाय भी और नक्शबंदी संप्रदाय भी, है ना। तो जो चिश्ती संप्रदाय थे उसके जो प्रवर्तक रहे हैं वो रहे हैं मोइनुद्दीन चिश्ती। क्लियर है? तो ये थी थोड़ी सी जानकारी कि वहाँ से इन संप्रदाय के रूप में सूफी मत का भारत में प्रवेश हुआ है, ठीक है, चिश्ती संप्रदाय से। आगे अब हम देख लेते हैं कि सूफी काव्यधारा के जो प्रथम कवि हैं वो कौन-कौन से हैं और कौन किसको मानता है, या इस तरीके से भी आप इसको बोल सकते हैं। तो देखिए डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त और डॉक्टर नगेंद्र, ये किसको मानते हैं? इन्होंने माना है प्रेमाख्यान परंपरा का प्रथम काव्य हंसावली को माना है, और जिसकी रचना किसने की है? असाइत ने 1370 ईस्वी में की थी। तो देखिए ये किसको मानते हैं? असाइत को मानते हैं, ये पहला कवि, और उसकी जो रचना है वो क्या है? हंसावली। तो इसकी रचना कब हुई है? देखिए 1370 ईस्वी में। क्लियर है? ये मानते हैं डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त और डॉक्टर नगेंद्र। फिर आता है डॉक्टर रामकुमार वर्मा। तो रामकुमार वर्मा मुल्ला दाऊद को सूफी काव्यधारा का प्रथम कवि मानते हैं और उनकी रचना चंदायन तेरह सौ उन्यासी ईस्वी में जो लिखी गई है, है ना। तो रामकुमार वर्मा किसको मान रहे हैं हम? जो मुल्ला दाऊद की कृति है चंदायन, तो ये तेरह सौ उन्यासी ईस्वी में रचित है, ठीक है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ईश्वर दासकृत सत्यवती कथा जो पंद्रह सौ ईस्वी में, हालांकि इसकी कई जगह आपको डेट मिली जाएगी पंद्रह सौ एक और पंद्रह सौ, तो दोनों करेक्ट ही रहेंगी वो, ठीक है, क्योंकि एग्जैक्ट हमें किसी भी बुक में एक तरीके का नहीं मिलेगा, है ना। तो पंद्रह सौ या पंद्रह सौ एक, वो दो ही क्या हैं आपस में एक तरीके से सही हैं, ठीक है। तो जो सत्यवती कथा है उसको कौन मानते हैं? ईश्वर, सॉरी, ईश्वरदास कृत की जो सत्यवती कथा है उसको मानते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो उनका मानना यह है कि जो ईश्वरदास हैं वही क्या है, प्रथम कवि हैं सूफी काव्यधारा के, और उनकी जो रचना है वो है सत्यवती कथा पंद्रह सौ या पंद्रह सौ एक में जो लिखी गई है। फिर आता है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं कुतुबन की मृगावती को, कुतुबन और मृगावती। कुतुबन जो प्रथम सूफी कवि हैं, जबकि उनकी मृगावती को वो क्या मानते हैं, पहली सूफी कृति मानते हैं, ठीक है। प्रेमाख्यानक परंपरा का प्रथम काव्य मानते हैं उसको, वो मृगावती को। तो मृगावती किसका है? कुतुबन का है। तो पंद्रह सौ एक में इसको रचित। तो ये है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का मत। अगर हम सर्वमान्य मत की बात करें कि सर्वमान्य मत क्या है, या सब लोग क्या मानते हैं कि कौन पहली कृति और कौन पहले सूफी कवि हैं, तो वो है देखिए मुल्ला दाऊद की चंदाइन, जो तेरह सौ उन्यासी ईस्वी में लिखी गई थी। तो ये रामकुमार वर्मा का जो मत है वही सब लोग क्या है बाद में स्वीकार करते हैं कि मुल्ला दाऊद का जो चंदाइन है जो तेरह सौ उन्यासी ईस्वी में लिखी गई है वही क्या है, पहली सूफी काव्यधारा की कृति है, है ना। और इसको अन्य नाम किस नाम से जाना जाता है, लोर कहा या लोर कथा। तो इसको हम विस्तार से आगे वाली अपनी क्लासेस में देखेंगे। फिलहाल यहाँ पर हम इतना ही देखेंगे कि पहली जो कृति है वो कौन सी है। अब हम देख लेते हैं जो सूफी काव्य है उसकी क्या-क्या प्रमुख विशेषताएं हैं। देखिए अगर हम इसकी विशेषताओं की बात करें तो जब हम इसकी बारे में कुछ चीज़ें पढ़ रहे थे सूफी काव्य के बारे में, तो बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर आ चुकी हैं वैसे, ठीक है। तो जो पहली चीज़ है देखिए, मसनवी शैली में कड़वक शैली का समन्वय। तो इन्होंने क्या किया देखिए, जो मसनवी शैली थी, ठीक है, क्योंकि अधिकतर जो देखे थे हम सूफी कवि थे वो क्या थे, मुसलमान मुसलमान थे, इसलिए उनमें जो मसनवी शैली है उसका प्रयोग देखने को मिलता है। तो इसमें क्या होता है कि जो मसनवी शैली है, ठीक है, उसमें सारी कथा जो है तुकांत द्विपदियों में लिखी जाती है। तो कड़वक शैली में क्या होती है कि चौपाइयों की जो निश्चित संख्या के उपरांत दोहों का प्रयोग किया जाता है। तो उसमें क्या होता है कि चौपाइयों के बाद दोहा या सोठा रखने का इसमें विकल्प होता है। क्लियर है। तो इसको क्या कहते हैं, मसनवी शैली में कड़वक शैली का समन्वय। जब इस प्रकार कड़वक शैली के समन्वय के कड़वक शैली के समन्वय से जो मसनवी शैली थी उसमें क्या हो गया, दोहा और चौपाई नामक दो छंदों का समावेश होने से विशेष नाटकीयता आ गई थी उसमें। मसनवी शैली को एक रास्ता से छुटकारा मिल गया था, ये माना जाता है। क्लियर है। फिर दूसरा है देखिए, इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो है स्तुति खंड की व्यवस्थित योजना। तो देखिए स्तुति खंड की व्यवस्थित योजना से क्या अभिप्राय है कि जिसमें क्या होता है कि सबसे पहले क्या करते हैं वो ईश्वर की वंदना करते हैं। दूसरे नंबर पर क्या होता है उसमें कि रसूल हज़रत मोहम्मद की स्तुति की जाती है। फिर उसके बाद उनके जो चार मित्रों की प्रशंसा की जाती है। उसके बाद आखिर में क्या करते थे वो, जो शाह वक्त या मतलब उस वक्त का जो सम्राट या शासक होता था उसकी वो प्रशंसा करते थे, है ना। तो इस तरीके से वो क्या करते हैं, जो अपने रचना है या फिर जो भी वो चीज़ लिख रहे हैं या कर रहे हैं उसमें वो इस स्तुति खंड की व्यवस्थित योजना के अनुसार ही कार्य करते हैं। क्लियर है। तो ये है सूफी काव्य की एक महत्वपूर्ण विशेषता। तो नायिकाओं के आधार पर नामकरण, आप देखेंगे जितनी भी रचनाएं जो सूफी काव्यधारा की हैं, जैसे आप चंदायन ले लीजिए तो चंदा के नाम पर चंदायन, पद्मावती के नाम पर पद्मावत, है ना, ठीक, चित्रावली तो चित्रावली उस्मान की जो रचना है वो भी क्या है, नायिका के नाम पर ही है। तो मतलब ये उनके काव्य की एक महत्वपूर्ण विशेषता है कि अत्यधिक जो नामकरण उन्होंने किए हैं वो किसके आधार पर किए हैं, नायिकाओं के नाम पर ही किए हैं। ठीक है। और रहस्यवाद, ये हमने पहले भी कर लिया, जैसे मैं पहले बता भी रहा था कि लौकिक प्रेम से अलौकिक प्रेम का निरूपण, मतलब कि जो इंसान से प्रेम जब करते करते वो ईश्वरीय प्रेम में उसको तब्दील कर देते हैं, उसी को क्या कहा जाता है, रहस्यवाद की संज्ञा एक तरीके से दी दी जाती है। क्लियर है। अगला है कि रूढ़ियों की समानता। तो देखिए रूढ़ियों की समानता से क्या अभिप्राय है कि जो कथानक की रूढ़ियां हैं, मतलब जो कथा वस्तु चलती है वो कहीं ना कहीं एक तरीके से रूढ़िगत चलती आ रही है, जिसमें सभी जो काव्य में है इनमें क्या है, शुक है, हंस है, कपोत है, मैना आदि को जो संदेशवाहक के रूप में भेजा जाता है, है ना। फिर जैसे उसको किसी को स्वप्न आ रहा है और वो उससे समुद्र में नौका टूटने से नायक नायिका का बिछुड़ जाना, है ना, मतलब ये जो सेम चीज़ें एक तरीके से उसमें क्या है देखने को मिलती हैं, किसमें, जो हमारे सूफी काव्यधारा है, है ना। तो इसलिए इसमें क्या माना जाता है कि ये जो कथानक है इसका उसमें रूढ़ियों की समानता रहती है, एक तरह की घटनाएं घटती रहती है। प्रेम निरूपण, तो प्रेम निरूपण की बात तो हमने पहले भी कर ली। इसमें संयोग और वियोग दो श्रृंगार रस का इसमें वर्णन एक तरीके से, मतलब प्रेम में जो भी चीज़ें होती हैं है ना, उन सब का इन्होंने क्या है वर्णन किया है। सौंदर्य निरूपण उसमें होता है, ठीक है, विरह की उसमें प्रधानता है। तो मतलब ये भी क्या है, सूफी काव्य की एक विशेषता मानी जाती है। फिर आता है कि विचारधारा, तो विचारधारा से देखिए क्या अभिप्राय है कि जो भी सूफी कवि रहे हैं अधिकतर वो क्या है, किसी न किसी राजा के आश्रय में रहे हैं, खासकर जो जहांगीर हो गया, औरंगजेब हो गया या फिर शाहजहां हो गया, इनके कार्यकाल में क्या हुआ कि मतलब जितने भी हमारे आप सूफी कवियों को देखेंगे वो कहीं किसी न किसी के सानिध्य में रहे हैं और उन्होंने उनकी प्रशंसा में कुछ ना कुछ कहा है। तो मतलब कहने का अभिप्राय ये है कि इसलिए जो इनका जो काम था वो शासकों के प्रति उनकी जो विचारधारा के लिए ही काम करना एक तरीके से माना जाता है। लेकिन उसके साथ ही साथ जो सूफी काव्यधारा है उन्होंने मानवता के लिए भी कहीं ना कहीं काम किया हुआ है और इसी के चलते जो सूफी काव्य है वो हिंदी साहित्य जगत में अपना विशेष स्थान बनाने में क्या है, सफल हुआ है। क्लियर है। खंडन मंडन का अभाव, इसको हम पीछे वाली जो विचारधारा वाले उससे हम ऐड कर सकते हैं कि जो शासक जैसा कर रहा है उसको आप उस तरीके से ले रहे हैं, ठीक है। लेकिन जब हम संत काव्य धारा के बारे में पढ़ते हैं तो वहाँ पर हम देखते हैं कि कबीर ने जो धार्मिक कुरीतियाँ या जितनी भी जातिवाद या फिर हिंसा या फिर अन्य जो बुराइयाँ हैं उनके ऊपर उन्होंने क्या किया है, उनको एक तरीके से विखंडित करने की कोशिश किया, तोड़ने की कोशिश किया। लेकिन जो सूफी काव्य धारा है उसमें हमें इस तरीके का कोई ज़्यादा वर्णन नहीं मिलता है, वहाँ पर हमें सिर्फ प्रेम निरूपण मिलता है, ठीक है। तो ये एक महत्वपूर्ण चीज़ है, खंडन मंडन का क्या है इसमें अभाव है। आखिर ये देखिए प्रतीकों एवं अलंकारों का प्रयोग, तो इसमें क्या होता है कि जो सूफी काव्यधारा है उसमें प्रतीकों का, तो प्रतीक देखिए आप इसमें अधिकता इसमें पाई जाती है। प्रतीक कैसे अधिक हैं, जब हम किसके बारे में पढ़ते हैं, पद्मावत के बारे में पढ़ते हैं, तो प्रत्येक जो उसका पात्र है वो कहीं ना कहीं किसी चीज़ का प्रतीक माना गया है। क्लियर है। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जो सूफी काव्यधारा की एक महत्वपूर्ण विशेषता है वो है उसकी प्रतीक योजना। और फिर आता है अलंकारों का प्रयोग, तो अलंकारों में समासोक्ति को अत्यधिक ज़्यादा इसमें प्रयोग मिलता है और इसी के चलते आचार्य रामचंद्र शुक्ल किसको मानते हैं कि जो पद्मावत है उसको उन्होंने समासोक्ति कह डाला है या कहा है। क्लियर है। तो ये तो हो गई इसकी कुछ एक विशेषताओं की बात। इसके अलावा अगर हम इसकी भाषा शैली की बात करें तो जनभाषा के रूप, जनभाषा जो है उसको इन्होंने क्या किया है, एक तरीके से अपनाने का प्रयास किया है। तो ये था सूफी काव्य की कुछ एक विशेषताएं। फिलहाल आज की वीडियो के लिए हम इतना ही देखेंगे। आगे आने वाली वीडियो में हम देखेंगे जो सूफी काव्य के प्रमुख कवि हैं काव्यधारा के और उनकी रचनाओं के बारे में हम विस्तार से आगे वाली क्लास में देखेंगे। फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।